किसान बाइयो आप देख रहे हैं यूटूब चैनल किसान जैनकारी मैं अभी सिक आप सभी किसान बाइयो का स्वागत करता हूँ ऑड किसान बाइयो प्रदान मंत्री किसान संभान निदी योजना की तरफ से एक novo नया अपडेट आया हुआ है आज हम आपको बताएंगे तो चलिए पूरा वीडियो देखिए पूरा वीडियो में हम आज आपको बताएंगे कैसे आपको EK-22 करना है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी योजना की तो यहाँ पर यह देखिए सूचना लिखी हुई है सूचित किया जाता है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी योजना का लाप प्राप्त करने के लिए लावकों को EK-22 सत्तपित करवाना अनिबारी है और केंदर स्तर से EK-22 सत्तपित की समय सीमा 31-5-2022 यानि 31 मई-2022 से बढ़ा कर इसे 31 जुलाई-2022 कर दिया गया है तो आप 31 जुलाई-2022 तक EK-22 कर सकते हैं अभी एक मैना आपके पास है किसान भाईयो और मैं आपको बता दूँ EK-23 जो है दो माध्यम से होती है पहली जो है मुबाईल पर OTP के माध्यम से और दूसरा CSC Biometric के द्वारा तो पहले अपन जो है OTP के माध्यम से आपको समझा देते हैं OTP के माध्यम से इसका मतलब ये होता है कि आपका जो आधार से मुबाईल लंबा लिंक होता है उस पर जो OTP भीजी जाती है उसके माध्यम से प्रदावन मंतरी के सान सम्मान निदी योजना की EK-23 आप कर सकते हैं अपने स्मार्ट फॉन द्वारा घर बैटे ही और मैंने इस पर वीडियो भी बता बनाया हुआ है उसकी लिंक मैं अपने डिसकुस्वर्म में डाल दूँगा बहां से भी आप डायटली जा सकते हैं और दूसरा जो है CSC सेंटर यानि CSC सेंटर के माद्यम से आप बायो मेट्रिक अंगुठा लगा कर जो है आप EK-23 करवा सकते हैं और इस पर आपको पंदा रुपे का सुल्क देना होगा और किसान भायो चलिए मैं आपको दो चीजें आपको रखनी होंगी आपके सामने अगर आपको EK-23 करना है पहले जो है मॉबायल नम्मर और दूसरा आधार नम्मर इन चीजें को आप कहीं पर भी यहां पर EK-23 कर रहे हैं दो चीजें आपके पास होना जरूरी है तो चलिए मैं इनकी ऑफिसल वेप साइट पर आपको बता देता हूँ इनकी जो है ऑफिसल वेप साइट है और ऑफिसल वेप साइट पर यहां पर देखिए किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो help line नमर दिये हुए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी 31 July 2022 कर दिया गया है तो किसान भाईयो आपके पास एक मन्त है एक महिने में जो है आप EKYC करवाएं अपने smartphone द्वारा भी कर सकते हैं या फिर CSE Center पर भी जाकर EKYC करवा सकते हैं और किसान भाईयो इसी प्रकार के अपडेट पाने के लिए हमारे चेरल को सब्क्राइब करें